सही बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे थे Hypergeometric Function की। तो हमने इसके जो बेसिक यूज के टूल्स थे, अब टूल्स ना कहिए फॉर्मूले कहिए, पोच हैमर सिंबल क्या होता है ये इसके बारे में बात की थी। Hypergeometric Function को लिखा कैसे जाता है, ठीक है, उसमें कौन कौन से पैरामीटर्स कैसे लिखे जाते हैं, उसका क्या इंडिकेशंस होता है, पोच हैमर सिंबल का गामा फंक्शन के साथ क्या रिलेशन होता है, इसके बारे में बात की थी। देखिए, किसी भी Differential equation को सॉल्व करने के लिए बेसल साहब ने एक Differential equation दी, उसको सॉल्व करने के लिए एक सोल्यूशन दिया। उन्होंने कहा भाई ये सोल्यूशन बेसल सोल्यूशन होगा, एक सीरीज सोल्यूशन था, सीरीज मतलब सीरीज के फॉर्म में दिया। लेजेंडर साहब ने दिया, उन्होंने कहा लेजेंडर है। तो Hypergeometric Function का इक्वेशन दिया था गॉस साहब ने। तो पहले तो हम देखेंगे Hypergeometric Function का Differential equation किस तरीके का होता है, कब उसको कहेंगे कि Hypergeometric Function है, और उसका सीरीज सोल्यूशन कैसे निकलेगा। ठीक है, इसके पहले बेसल्स की प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, बेसल्स और लेजेंडरी की, उसको देख लीजिएगा, तब यहाँ पहुंचेगा, हम नहीं कहेंगे क्योंकि उसका इससे कोई मतलब नहीं है, ये एक नया मेथड है। ठीक है, तो पहले इसका Differential equation देखते हैं कि किस प्रकार का Differential equation Hypergeometric Function कहलाएगा। ठीक है, ये नन्हा सा Differential equation है जिसको गॉस साहब ने सोचा था। अब कल्पना करिए कि कितने महान साइंस मैथमेटिशियन रहे होंगे जिन्होंने इतना छोटा सा फॉर्मूला सोच लिया। क्या है देखिए, x one minus x y double dash बोले तो d two y by x square plus gamma minus alpha plus beta plus one into x into y dash minus alpha beta y is equal to zero. इसका सीरीज सोल्यूशन निकालना है और यहाँ x is equal to zero जो है इसका रेगुलर सिंगुलर पॉइंट है, इसको कहते हैं रेगुलर सिंगुलर पॉइंट। अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि क्या होता है, इसको आप पहले भी पढ़ चुके हैं। देखिए, जो आपका ऑर्डिनरी पॉइंट होता है x, ये जो y double dash का जो कोफिशिएंट होता है ना, अगर x की वैल्यू यहाँ रखने पर ये जीरो ना हो, जिस x की वैल्यू पर वो जीरो ना हो उसे हम ऑर्डिनरी पॉइंट कहते हैं। ठीक है, और जिस पर जीरो हो जाए उसको हम कहते हैं सिंगुलर पॉइंट। ठीक है, और सिंगुलर पॉइंट दो प्रकार के बताए गए थे, singular point, regular singular point और इरेगुलर सिंगुलर पॉइंट। उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे क्योंकि फिर बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, उसके बारे में हम बात कर चुके हैं कि पहले वीडियोस में, तो उस प्लेलिस्ट में आपकी बेसल्स फंक्शन में वो पड़ी हुई है, वो देख लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए इसका सीरीज सोल्यूशन कैसे निकालेंगे। जैसा कि पीछे भी आप करते आए हैं कि आप एक सीरीज सोल्यूशन मान लेते हैं कि भाई इसका ये सीरीज सोल्यूशन होगा और वो इसको सेटिस्फाई करता था, है? तो मैंने इसका सीरीज सोल्यूशन मान लिया कि लेट, यहाँ पे आ रहा है, जी हाँ, let the series solution of series solution of differential equation one is. Series इसलिए कहा गया कि y बराबर x की पावर में एक सीरीज हम मानते हैं। अब सीरीज में मानेंगे नहीं, सिग्मा के फॉर्म में लिखेंगे, तो y is equal to यहाँ माना जाएगा सिग्मा सी एम एक्स की power k plus m, C m x की power k plus m where m varying from zero to infinity. ये सीरीज सोल्यूशन है, बस आंसर आ गया। अब आपको के एम इस वैल्यू, एम तो जरूरत नहीं पड़ेगी, एम तो ऑलरेडी उस फॉर्म में है, आपको के की वैल्यू निकालनी पड़ेगी एम के टर्म में, और उठा के रख दो कि सीरीज सोल्यूशन आ जाएगा, काम खत्म। तो आप कहेंगे अच्छा आंसर आ गया, नहीं आंसर नहीं आया भैया, आपने इसको इसका सोल्यूशन माना है ना, तो इसका मतलब ये जो वैल्यू आपने मानी है ये इसको सेटिस्फाई करेगी, तो इसको सेटिस्फाई करा दीजिए। सेटिस्फाई कैसे करेंगे, एक बार इसको डिफ्रेंशिएट करो, भाई आपको y माना आपने, अब आपको y डैश निकालना पड़ेगा और y डबल डैश निकालना पड़ेगा, तो हम यहाँ y डैश निकालते हैं, यहीं निकाल लेते हैं क्योंकि जगह बहुत चाहिए इसके लिए। Y डैश क्या निकलेगा, इसको एक बार x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया जाए तो sigma m varying from zero to infinity C m, ये आएगा k प्लस एम एक्स की power k plus m minus one. देखिए चूंकि बहुत सारे स्टेप्स इसमें हैं और इतना बोर्ड में जगह नहीं होती है, अब जो डिजिटल बोर्ड होते हैं उनमें जगह होती है, उसको स्लाइड करते रहो, लेकिन अब यहाँ पर संभव नहीं है, ठीक है। और जब इसका डबल डेरिवेटिव करेंगे y डबल डैश तो क्या आएगा, इसको, इसको फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आएगा sigma m varying from zero to infinity. देखिए इसको कैसे लगाते हैं, इसका इंडाइसल इक्वेशन ये सब आपने बेसल्स में पढ़ा होगा, बेसल्स लेजेंडरी पढ़ के यहाँ पहुंचिएगा, ठीक है। तो C m into k plus m x की पावर एन का क्या होता है, n x power n minus one. तो एक बार आपने किया तो एन ये पहले आ गया और एक्स की पावर में एक कम हो गया। अब के प्लस वन पहले से दिखा है ना, तो ये क्या आएगा k plus m minus one x की power k plus m minus two, ठीक है। अब आपने कहा भाई ये इस Differential equation का सोल्यूशन है, तो यानी ये इसको सेटिस्फाई करेगा, तो इन वैल्यूज को उठा देते हैं और इसमें रख देते हैं, putting these values, putting these values, these values in equation one. आप इनको नोट करते रहिएगा क्योंकि हम इसको रब भी करेंगे, फिर आपसे पूछे, आपसे पूछेंगे तो आप तो बताएंगे नहीं, आप तो अपने घर में बैठे होंगे, लेकिन देखना पड़ेगा आपको, ठीक है। जब इस वैल्यू को उठा कर रखते हैं, जरा इसको ध्यान से देखिएगा, ये क्या लिखा है, तो आप कहेंगे भैया ये लिखा है x माइनस एक्स स्क्वायर, लिख दिया हमने। Y डबल डैश की वैल्यू आप कहेंगे ये छोटी सी नन्ही सी वैल्यू है, तो लिख दो sigma m varying from zero to infinite C m into k plus m into k plus m minus one x की power k plus m minus two. ये तो वैल्यू हो गई इसकी, है ना, माइनस।
ये बहुत लंबी लंबा जाएगा, डरिएगा नहीं, लंबा का ये नहीं डरने की जरूरत नहीं है। तो ये क्या आएगा, gamma minus alpha plus beta plus one, इसके बाहर केवल एक्स है और इस पूरे के बाहर है वाई डैश। तो वाई डैश की वैल्यू क्या होगी, कैमरे को जाओ उधर जाओ उधर जाओ, बस। वाई डैश की वैल्यू क्या है, sigma m varying from zero to infinity C m k plus m x की power k plus m minus one, आगे ठीक आगे, और माइनस अल्फा बीटा और वाई की वैल्यू क्या होगी, sigma m varying from zero to infinity C m x की power k plus m is equal to zero. बस आपका आंसर आ गया। बोले अभी तो आपका यहाँ यही आंसर आ गया था, अभी तो यहाँ आंसर आ गया, पागल हो गया मास्टर। नहीं पागल नहीं है, सुनिए ध्यान से। अब हमको ब्रैकेट खोलना पड़ेगा क्योंकि x यहाँ भी है मल्टीप्लाई में, यहाँ भी x है, यहाँ भी x है, यहाँ भी x है, तो कुछ पावर का कैलकुलेशन होगा, उसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो अब हम बोर्ड को ऊपर से साफ करते हैं, ये हम कहीं रख लेते हैं, इसकी ज़रूरत हमको पड़ेगी, है ना। ये ठीक है, ये बात जब याद आएगा तो हम बता देंगे। इसको फिलहाल इक्वेशन नंबर टू डाल दीजिए, ये वाला जो आपने एज्यूम किया इसको टू डाल दीजिएगा, ठीक है। इस स्टेप को छोड़ के पूरा ऊपर का हम रब करते हैं। अब जरा एक एक स्टेप सुनते जाइए, जो कहते हैं पौड़ी पौड़ी चढ़ता जा, जय माता दी कहता जा, बस एक एक स्टेप चलते जाओ, जय माता दी बोलते जाओ। नहीं, अगर मुस्लिम स्टूडेंट हैं उनके लिए तो अपने हिसाब से अपना नाम लीजिए आप, क्योंकि स्टूडेंट स्टूडेंट होता है, ठीक। और धर्म वाले अपने भगवान का नाम लें। सुनो ध्यान से, सावधान। इस पूरे स्टेप का जब मल्टीप्लाई मैं x से करूंगा तो पूरा स्टेप ऐसे ही आएगा, x की पावर एक बढ़ जाएगी। सही कहा मैंने, आपने कहा यस। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा sigma m varying from zero to infinite C m k plus m k plus m minus one और x की पावर हो जाएगी k plus m minus one, क्योंकि माइनस टू था और माइनस टू में एक वन प्लस हो जाएगा। राइटिंग थोड़ा गंदी है तो मैनेज करिएगा। अब यहाँ माइनस लगा है तो मैंने यहाँ माइनस लगा दिया, चला। <clears throat> अब इस पूरे का इस, चला मतलब चलो, वो गलत बोल गए। इस पूरे का मल्टीप्लाई जब इस एक्स स्क्वायर से करोगे तो ये पावर एक बढ़ जाएगी, दो बढ़ जाएगी, भाई माइनस टू ये है और प्लस टू ये प्लस हो जाएगा, तो क्या आएगा, sigma m varying from zero to infinity C m k plus m into k plus m minus k plus m minus one x की पावर के प्लस एम।
ठीक, यहाँ तक बात समझ में आ गई जी। इसके बाद क्या किया, इसके बाद यहाँ पर पहुंचे हम, यहाँ पर गामा के साथ इस पूरे का मल्टीप्लाई किया तो एक्स से कोई फर्क तो पड़ा नहीं, आप कहेंगे नहीं, तो आया माइनस का गामा, ये आएगा sigma m varying from zero to infinity. अब गामा को चाहे सिग्मा के अंदर करो चाहे सिग्मा के बाहर करो, क्योंकि गामा का सिग्मा से कोई मतलब है नहीं, ठीक है। तो कहता है कहीं भी आप बताओ हम बैठ जाएंगे। सी एम एक्स की पावर नहीं sorry, C M into K plus M into K plus M minus one, नहीं माइनस वन क्यों, क्या कर रहे हो भाई वाजपेयी जी, एक ही बार तो उसको डिफ्रेंशिएट किया था। के प्लस एम एक्स की power K plus M minus one, ठीक। अब जरा देखिए ध्यान से, इस पूरे स्टेप, एक ही स्टेप है ना, इसमें x बाहर लिखा हुआ है, तो जब x का मल्टीप्लाई यहाँ से होगा तो यहाँ की एक पावर बढ़ जाएगी और बाहर क्या बचेगा, अच्छा ये माइनस बाहर है, ये माइनस यहाँ पर है, तो यहाँ प्लस आ जाएगा, यहाँ आएगा alpha plus beta plus one sigma m varying from zero to infinite C M K plus M X की पावर, एक्स की पावर के प्लस एम। सही कहा मैंने। अब यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे कोई फर्क पड़ता नहीं तो एज it लिखा रहेगा, तो आएगा minus alpha beta sigma m varying from zero to infinite C M X की power K plus M is equal to zero. हमने कुछ नहीं किया, सिंपल जो हाई स्कूल लेवल का था हमने ब्रैकेट खोल दिया, जहां पर x की बेस सेम थी, मल्टीप्लाई था, तो पावर को हमने ऐड कर दिया, ठीक। अब जरा ध्यान से देखिएगा, यहां पर आपको एक चीज दिख रही होगी कि यहां पर x की power k plus m minus one है और यहां पर x की power k plus m minus one है। तो हम क्या इन दोनों ब्रैकेट को एक, इन दोनों टर्म को एक साथ लिख करके x की power k plus m minus one common ले सकते हैं? तो आप कहेंगे हाँ, तो ले लीजिए कॉमन। तो हम इन दोनों को एक साथ लिखते हैं, सावधान देखिएगा, इस स्टेप को हम लिख रहे हैं और इस स्टेप को लिख रहे हैं। तो यहां से देखिए सिग्मा बाहर हो गया, सिग्मा बाहर हो गया, m varying from zero to infinite हो गया, सी एम यहाँ कॉमन है, सी एम यहाँ कॉमन है, सी एम मतलब चीफ मिनिस्टर नहीं, ठीक है, के प्लस एम यहाँ कॉमन है, के प्लस एम यहाँ कॉमन है, के प्लस एम कॉमन हो गया, एक्स की power k plus m minus one common हो जाएगा, तो इधर ही ले लो चाहे बाद में ले लो, एक्स की power k plus m minus one, यहाँ क्या बचेगा, देखो यहाँ बचेगा के प्लस एम माइनस वन और ये माइनस का गामा, ठीक। ये आपका पहला स्टेप हो गया, ठीक। अब देखो इन भाई साहब के पास x की पावर k प्लस एम है, इन भाई साहब के पास x की पावर k प्लस वन है, इन भाई साहब के पास x की पावर k प्लस एम है, तो इन तीनों से x की पावर k प्लस एम कॉमन हो जाएगी, ले लेते हैं कॉमन, ठीक है। तो देखिए, अच्छा इसके पास भी माइनस है, इसके पास प्लस, इसके पास माइनस है, तो चाहे तो माइनस कॉमन ले लो और चाहे ना ले लो, हमने ले लिया माइनस कॉमन। माइनस क्या कॉमन होगा, एक तो सिग्मा कॉमन है, m varying from zero to infinity, यहाँ भी सी एम है, यहाँ भी सी एम है, यहाँ भी सी एम है, तो सी एम कॉमन ले लिया। x की पावर k प्लस एम यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो x की पावर k प्लस एम कॉमन ले लिया है। अब यहाँ देखो बचेगा क्या, थोड़ा बचेगा अजीब टाइप का, क्योंकि एक माइनस कॉमन ले लिया, ध्यान रखिए कि माइनस का साइन कॉमन हुआ, साइन मिस्टेक नहीं होना चाहिए। यहाँ से C M common, k plus m नहीं कॉमन है, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा k plus m, k plus m minus one, है ना, ये स्टेप हो गया। फिर ये कॉमन लिया आपने, तो यहाँ बचेगा प्लस माइनस माइनस, यहाँ पे आपने सी एम ले लिया है कि केवल कॉमन लिया, तो यहाँ क्या बचेगा alpha plus beta plus one bracket में के प्लस एम, और यहाँ से आपने पूरा कॉमन ले लिया है तो बचेगा minus alpha beta, minus alpha beta, और बाहर कुछ नहीं बचेगा, इक्वल टू जीरो। समझ में आई बात नहीं आई, ठीक है। अब जरा समझिएगा, ये जो ब्रैकेट यहां से यहां तक है ना, इस ब्रैकेट को हम अलग से सॉल्व करेंगे। आप क्या करेंगे, आप इसका कुछ नाम दे देंगे, जैसे आप यहां से लेकर के यहां तक आपने इसका नाम दिया कैपिटल ए, और आप लिखेंगे टेकिंग कैपिटल ए। कारण यह है कि इसको सॉल्व करते वक्त अगर आप पूरा स्टेप लिखेंगे तो हर बार ये लिखना पड़ेगा, तो हम केवल ब्रैकेट लेकर हैं, ब्रैकेट को सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है। इसको रब नहीं करेंगे, ऊपर रब करेंगे हम। देख लें सही आ रहा है। चलिए रब करने के पहले हम बच गए, साइन मिस्टेक हो रहा था, ये चूंकि गामा के पहले प्लस साइन था तो यहाँ प्लस होगा साइन और यहाँ पर माइनस साइन होगा, पहली तो ये गलती हो गई, ठीक है, और सब सही है। और जब यहाँ पर हमने कॉमन लिया है तो यहाँ प्लस गामा हो जाएगा, चूँकि हमने यहाँ माइनस कॉमन लिया है तो ये प्लस का हो जाएगा और ये भी प्लस का हो जाएगा, बस ये गलती कर रहे थे हम। हम्म। वो तो एक और रब करने के पहले मैं निगाह दौड़ा ली गई हमने, हमने कहा एक मिनट के लिए देख लेते हैं। अब मैं ब्रैकेट लेने जा रहा हूँ, देखिए अब यहाँ माइनस कॉमन लिया तो ये साइन भी प्लस हो जाएगा ना, ठीक है। अब देखो टेकिंग ब्रैकेट, टेकिंग ब्रैकेट, आप ब्रैकेट के बजाय ए आपने मान रखा है तो आप ए लिख देंगे, सी के। क्यों ऐसा कर रहे हैं भाई, आप इसको सॉल्व करते वक्त अब बार बार अगर पूरा स्टेप लिखोगे तो सब लिखना पड़ेगा ना, तो आप इसका कोई नाम दे दीजिएगा। ब्रैकेट क्या आपके पास है, k plus m in bracket k plus m minus one plus alpha plus beta plus one into k plus m plus alpha beta. सावधान, अब देखो ध्यान से, इस k प्लस एम का अगर मल्टीप्लाई इस k प्लस वन से k प्लस एम से करें, इसका इस k प्लस वन से करें, तो ये क्या k प्लस एम का होल स्क्वायर हो जाएगा? आप कहेंगे यस। फिर वन से करेंगे तो माइनस का k प्लस एम हो जाएगा और प्लस ये लिखा रहने तो k प्लस एम पहले कर दो, अच्छा लगेगा, ये k का टांग जुड़ जाती है प्लस के साथ, और alpha plus beta plus one plus alpha beta. ठीक है, अभी ब्रैकेट नहीं सॉल्व कर सकते क्योंकि अभी रब नहीं कर सकते, क्योंकि हमको यहाँ का लिखना पड़ेगा। अब जरा देखो इसको क्या लिखा जाए, कुछ कॉमन वॉमन दिख रहा है क्या आपको? आपको दिख रहा है, देखो देखिए ध्यान से, ये k प्लस एम का होल स्क्वायर लिखा रहने दो, ठीक है। देखिए ध्यान से, यहाँ पर भी k प्लस एम है, यहाँ पर भी k प्लस एम है। अगर यहाँ से k प्लस एम कॉमन ले लें, चूंकि बड़ा है तो positive k plus m common ले लें, k प्लस एम, तो यहाँ क्या बचेगा? यहाँ बचेगा alpha plus beta plus one और ये माइनस का वन बचेगा। एक एक स्टेप समझते जाओ, हम इसको रब नहीं कर सकते क्योंकि हमको वैल्यू यहीं रखनी है, इसलिए हम ऊपर ही रब करेंगे इसको, है ना। जगह चूंकि कम रहती है, अब क्या कहाँ से डिजिटल बोर्ड ले आए, बड़ा महंगा आता है, ठीक इसी से काम चला रहे हैं। समय आएगा शायद डिजिटल बोर्ड लेंगे तो देखा जाएगा। अब देखो ध्यान से, ये वन वन कट गया तो ये क्या आ गया, ये आ गया आपका k प्लस एम का whole square plus alpha plus beta के साथ आएगा k प्लस एम और प्लस अल्फा बीटा आएगा। अगर ध्यान से इसको देखें तो आप इस ब्रैकेट को अगर खोल दें तो इसको कैसे लिखेंगे, k प्लस एम का होल स्क्वायर प्लस अल्फा के साथ आएगा k plus m plus beta के साथ आएगा k प्लस एम और प्लस अल्फा बीटा। एक एक स्टेप समझते जाइएगा, टफ नहीं है क्योंकि एक प्रोसीजर है इसका। आपको दो स्टेप याद करने पड़ेंगे कि Differential equation किस फॉर्म की होती है, उसका सही सोल्यूशन क्या, बस वैल्यू पुट करो, कोएफिशिएंट इक्वेट करो, काम खत्म। ठीक है, अब देखो ध्यान से, अगर इन दोनों को ध्यान, ध्यान से देखें, इन दोनों को, इस स्टेप को और इस स्टेप को, अगर यहाँ से आप k प्लस एम कॉमन ले लीजिएगा तो यहाँ क्या बचेगा, k plus m plus alpha बचेगा, और इन दोनों से अगर बीटा कॉमन ले लीजिएगा तो k plus m plus beta alpha बचेगा। तो अगर इन दोनों से k plus m plus alpha common ले लेंगे तो बचेगा k plus m plus beta. अब यहाँ तक समझ गए कि ये ब्रैकेट जो है आपकी ब्रैकेट की वैल्यू निकल आई। ठीक, इसको क्वेश्चन नंबर थ्री डाल दो तो आप लिखेंगे putting this value in equation number three. आप थ्री में रख देते हैं, ठीक है। जब थ्री में रखेंगे तो यहाँ रख देंगे putting, putting this value, putting this value इन थ्री। देखो थ्री में रखेंगे तो क्या मैं आपसे कह सकता हूं कि ये ब्रैकेट के अंदर की जो वैल्यू है, ये जो ब्रैकेट है, ये बन जाएगा आपका k plus m plus alpha और k plus m plus beta is equal to zero. कह सकता हूं मैं, कह सकता हूं ना? हाँ, यही इक्वेशन बन गई। इसको ऊपर लिखते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। यहां तक समझ में आ गया होगा। अब देखिए, जैसे आपने सीरीज सोल्यूशन क्या माना था, सिग्मा सी एम एक्स की पावर एम प्लस के माना था ना, m varying from zero to infinity. ये एक्चुअली सोल्यूशन बोले तो ये वाई की वैल्यू थी, यही आंसर है आपका। तो जब इसको खोलेंगे, एम की वैल्यू रखेंगे तो आएगा सी जीरो एक्स की पावर एम को रखेंगे जीरो तो के आएगा, प्लस सी वन एक्स की पावर के प्लस वन आएगा, प्लस सी टू एक्स की पावर के प्लस टू आएगा एंड सो ऑन। तो यही सी वन सी टू तो आपको निकालने। तो इन कॉन्स्टेंट्स को निकालने के लिए आपने बेसल्स में भी पढ़ा है, लेजेंडरी भी पढ़ा है कि हमको एक इंडाइसल इक्वेशन बनानी पड़ती है। इंडिशियल भी लोग पढ़-, बोलते हैं। We make the indicial equation, we make the indicial equation, I N D I C I A L, indicial equation. कैसे निकालेंगे? इसमें आपको x की जो लोएस्ट पावर होगी उसके कोएफिशिएंट को जीरो करेंगे by equating, by equating the coefficient of lowest power of x, lowest power of x that is, अब क्या है x की लोएस्ट पावर होगी, तो आप कहेंगे भाई यहां पर x की पावर आई है k plus m minus one और यहां पर x power k plus m आई है, तो लोएस्ट क्या होगी? देखो जब m की वैल्यू पहले रखेंगे जीरो, जीरो रखने से क्या होगा, यहां पर k minus one आ जाएगा और यहां पर k आ जाएगा। तो अब बताइए k minus one छोटा है या k छोटा है? तो k minus one छोटा है, तो यानी कि आपको x की power k minus one to zero करेंगे, ठीक है, जीरो। और यहां पर कब होगा, एट m बराबर जीरो। तो जब आप x की पावर k minus one करोगे, m को जीरो करोगे, तो क्या ये वैल्यू c zero k, k m तो जीरो हो गया, ठीक है, into k minus one plus gamma is equal to zero होगा कि नहीं होगा? जरा ध्यान समझिएगा, जीरो होगा ना। अब चूंकि सी जीरो जीरो तो है नहीं, एज सी जीरो की वैल्यू हम जानते हैं वन होती है, एन सी जीरो है, यही आपका बाइनोमियल कोएफिशिएंट वाला। तो इसका मतलब यहाँ पर k की वैल्यू जीरो आएगी और एक k minus one plus gamma बराबर जीरो आएगा, यानी k की वैल्यू एक आएगी वन माइनस गामा। आपको k की दो वैल्यू मिली, एक जीरो मिली है और एक वन माइनस गामा मिली है।
पर इन्हीं दो वैल्यू को लेकर के हमको coefficient C zero, C one, C two, C three की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। ये दो केसेस हमारे पास आए, ठीक है। अब इसके बाद क्या करें हम, भाई इससे तो काम केवल बनेगा नहीं कि हमको तो C one, C two, C three भी चाहिए, तो हमको इसके बाद सेकेंड लोएस्ट पावर की वैल्यू भी जीरो करनी पड़ेगी। We make the एक रिकरेंस रिलेशन निकालना पड़ेगा, ठीक है। इसको अलग लिख लेते हैं क्योंकि ऊपर वाले को रब नहीं कर सकते हैं, नहीं इसमें जगह है अभी। तो we make a recurrence relation, ठीक है। We make the second power zero नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम जब लेजेंडरी में कर रहे थे तो हमको वहाँ पर ए वन ए टू हमने मानी थी, कॉन्स्टेंट्स माना था, तो A one A three A five ऐसे ऑड वाली वैल्यू जीरो आ गई थी और इवन केवल निकालनी थी, यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा है, ठीक है। तो हमको एक रिकरेंस रिलेशन निकालना पड़ेगा। रिकरेंस का मतलब होता है एक ऐसा फॉर्मूला जिसमें एम का मान रखते जाओगे और आंसर आपका मिलता जाएगा। तो we make the recurrence relation, recurrence relation, उसके लिए भी हमको कोफिशिएंट इक्वेट करना पड़ेगा। अब कोफिशिएंट इक्वेट क्या करें, कैसे इक्वेट करें, तो we equate the coefficients of by equating, जरा ध्यान से समझिएगा, इक्वेटिंग द, जरा राइटिंग गंदी है समझिएगा, कोफिशिएंट ऑफ, देखो अब कोफिशिएंट कौन सा लें हम, एक जनरल टर्म लेंगे। जनरल टर्म में आपने जो माना है ना वो माना है सी एम एक्स की पावर एम प्लस के। तो जब यहाँ सिग्मा लगाओगे तो एम, एम प्लस वन आएगा, एम प्लस टू आएगा, एम प्लस थ्री आएगा, एम प्लस फोर आएगा। तो हम इक्वेट करेंगे एक्स की power k plus m minus one का कोफिशिएंट जीरो करेंगे, ठीक है। तो देखिए ध्यान से, इसके पास तो ऑलरेडी k plus m minus one है, कोई दिक्कत, तो इसका कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा C m k plus m k plus m minus one into gamma, coefficient ले रहे हैं इसलिए एक्स की पावर नहीं लिखी जाएगी, माइनस। अब देखो ध्यान से, क्या यहाँ k plus m minus one नहीं आएगा? आएगा क्यों नहीं, क्योंकि एम की वैल्यू आप रखते जा रहे हो जीरो वन टू थ्री फोर, तो एक स्टेप k plus one minus one तो आएगा ना। देखो इसको अगर हम k plus m minus one लाना चाहते हैं तो आपको साफ साफ दिख रहा है कि एम की जगह एम माइनस वन लिखना पड़ेगा। अगर मैं एम की जगह एम माइनस वन लिख दूं तो भाई देखिए एम के मान zero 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 one two three रखोगे तो एक रास्ते में वैल्यू मान लेते हैं ना कि एम माइनस वन आई होगी, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर m को m minus one लिख दें तो क्या ये x की power k plus m minus one नहीं बनेगा? तो आप कहेंगे बनेगा। तो कोफिशिएंट क्या होगा? तो कोफिशिएंट होगा सी एम माइनस वन, क्योंकि m को लिखा एम माइनस वन, और यहाँ आएगा k plus m minus one plus alpha, और यह आएगा k plus m minus one plus beta. इसको मैं इक्वल टू जीरो करूंगा। समझ में आई बात? ठीक है। अब इसको देखो, सी एम वाला टर्म इधर लिखो तो सी एम की वैल्यू निकालोगे तो उधर क्या आएगा, उधर आएगा k plus m minus one plus alpha, k plus m minus one plus beta, और अपान में ये आएगा जो भी इंटू में है इसके साथ, k plus m into k plus m minus one into gamma, और इंटू में आएगा सी एम माइनस वन। ये आपका recurrence relation coefficients, binomial coefficients का बना, ठीक है। अब यहीं पर m का मान रखते जाएंगे और एक जनरल वैल्यू हम निकालते जाएंगे, ठीक है। इसको अलग से ऊपर नोट कर लेते हैं, फिर बात करते हैं आपसे। तो हमने इंडाइसल इक्वेशन से k की वैल्यू निकाली दो, और यहाँ पर हमने एक रिकरेंस रिलेशन निकाल दिया सी एम और सी एम माइनस वन में। अब यहाँ फर्स्ट केस हम लेके चल रहे हैं, चलिए हम इसका Hypergeometric Function का जो Differential equation था, Hypergeometric Differential Equation, उसका सोल्यूशन निकालें। गौस साहब ने बताया था इसको, ठीक है। फर्स्ट केस लिखेंगे when k is equal to zero. तो k का मान जीरो करोगे तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि सी एम की वैल्यू आ जाएगी आपकी m minus one plus alpha, k zero हो गया ना, m minus one plus beta upon k को रखा जीरो तो m आएगा, m minus one आएगा into gamma into C m minus one कर सकते हैं हम। बोले हाँ आपके हाथ में पेन है, कुछ भी कर सकते हैं। अब m का मान वन टू थ्री फोर रखते जाओ, C zero C one C two निकाल दो, आपका सोल्यूशन निकल आया, ठीक है। आप लिखेंगे when m is equal to one लिख रहे हैं, m one क्यों लिखा है, क्योंकि जीरो ऑलरेडी हम सी जीरो मालूम है आपको। तो जब m रखेंगे जीरो तो यहाँ सी वन, m को रखेंगे वन तो सी वन आएगा, यहाँ m को वन रख रहे हैं तो one minus one plus alpha, one minus one plus beta upon one into one minus one into gamma into C zero. ये कहीं गड़बड़ हो गया है क्या, k plus m minus one कहीं गलत लिख गया, प्लस गामा है, सॉरी, वही मैं कहूँ क्या गड़बड़ है, प्लस गामा है, प्लस गामा है, तो one minus one plus gamma है ना, यानी ये क्या आ गया, alpha into beta upon gamma into C zero, ये सी वन की वैल्यू आ गई, ठीक है। अभी आपको पोच हैमर सिंबल याद होगा, अभी हम वो पोछा पोछा मार नहीं होता, मैं ऐसे हंसी में कह रहा हूँ, वो बाद में बात करूंगा, ठीक है। एम को टू रख दीजिए, अभी आप पकड़ में आ जाएगा, एम को टू रख दीजिए, तो जब टू रखेंगे तो यहाँ भाई साहब सी टू बन जाएगा, ठीक है। टू रखेंगे तो यहाँ क्या बन जाएगा, देखो टू माइनस वन यानी वन, यानी वन प्लस अल्फा बचेगा, या अल्फा प्लस वन कह दीजिए, अल्फा प्लस वन कहोगे तो अच्छा लगेगा, ठीक है। अल्फा प्लस वन, थोड़ा अल्फा <coughs> अल्फा को सम्मान फील होगा। यहाँ पर टू रखोगे ना तो two minus one one, one plus beta यानी बीटा प्लस वन अपान, यहाँ टू रखा तो ये टू हो जाएगा, यहाँ टू रखा तो गामा प्लस वन इंटू, यहाँ टू रखा तो ये सी वन आ गया, चलेगा। सी वन की वैल्यू आप निकाल चुके हैं alpha into beta upon gamma, तो मैं अगले स्टेप में सी वन को मैं गायब कर दूं, into alpha into beta upon gamma into C zero लिख सकता हूं, कोई दिक्कत?
अब मैं थोड़ा सा इसमें एडजस्टमेंट करना चाहता हूं। अल्फा को कह दूंगा भाई अल्फा प्लस वन आपकी अम्मा है उनके पास जाओ, और बीटा को कह दूंगा आप बीटा के पास जाओ। तो क्या इसको alpha into alpha plus one, इसको beta into beta plus one upon गा टू तो लिखा ही हुआ है, gamma into gamma plus one into C zero लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। अगर आपको याद आ रही हो पोच हैमर सिंबल की, अच्छा अभी ना भी याद करो तो चलेगा, लेकिन अगर याद आ रही हो तो क्या ये अल्फा सफिक्स टू नहीं था? अब इसके पहले पोच हैमर सिंबल हमने पढ़ा दिया, पढ़ना पड़ेगा। क्या beta beta plus one beta suffix two नहीं था, upon two into gamma suffix two नहीं था, इंटू सी जीरो था ना। तो इसको भी आप चाहो तो लिख सकते हो alpha suffix one into beta suffix one upon gamma suffix one C zero. तो ये सी वन की वैल्यू आ गई, सी टू की वैल्यू आ गई, एक और निकालेंगे क्योंकि एक सिमेट्री हम पकड़ना चाहते हैं कुछ और, क्योंकि मैं इस टू को छू नहीं रहा हूँ। आखिर टू क्या लिखा है इसको समझना पड़ेगा ना। तो एक और एम का मान रख देते हैं, ठीक है, एम का मान थ्री रख देते हैं। अरे दादा इसको मत छुओ भाई, इसी में तो रखना है। हम्म, एक मिनट, उधर जगह है हमारे पास, चलो कैमरा उधर चलो चचा के पास। एम को यहाँ थ्री रख देते हैं, एम बराबर थ्री रख देते हैं। थ्री रखेंगे तो यहाँ पर सी थ्री हो जाएगा। अच्छा यहाँ पर जब थ्री रखोगे तो क्या ये थ्री माइनस वन बोले तो टू, यानी ये अल्फा प्लस टू हो जाएगा और ये बीटा प्लस टू हो जाएगा, नीचे थ्री आएगा, गामा प्लस टू हो जाएगा और सी टू हो जाएगा। सी टू का मान निकाल चुके हैं अभी आप, सी टू ये निकला है, ठीक है पूरा। तो इसको हम देखो सी टू के पास अल्फा प्लस वन है, बीटा प्लस वन है, अल्फा है, बीटा है, तो सी टू जब रखेंगे तो क्या मैं alpha into alpha plus one into alpha plus two नहीं लिख सकता हूँ? सी टू के पास अल्फा है, अल्फा प्लस वन है और अल्फा प्लस टू, यहाँ पर एक साथ लिख दिया हमने। और इसको मैं क्या beta into beta plus one into beta plus two नहीं लिख सकता हूँ अपान, इसी प्रकार से gamma into gamma plus one into gamma plus two नहीं लिख सकता हूँ और सी जीरो लिखूंगा। अभी देखो यहाँ पर थ्री है और यहाँ पर टू है तो थ्री इंटू टू आएगा, तो क्या इसको फैक्टोरियल थ्री लिखा जा सकता है? इसी प्रकार से यहाँ फैक्टोरियल टू लिखा जा सकता है, ठीक है। तो इसको पोच हैमर सिंबल से रिप्रेजेंट कर सकते हैं ना। तो अगर इसको हम चाहें तो सी थ्री को लिख सकते हैं alpha suffix three beta suffix three gamma suffix three into factorial three C zero लिख सकते हैं। सी थ्री की वैल्यू लिख सकते हैं ना। अब वैल्यू निकल आई, सी वन निकल आया, सी जीरो के टर्म में आपको आंसर लाना है, सी वन निकल आया, सी टू निकल आया, सी थ्री निकल आया। अब अपना जो सोल्यूशन माना था ना, y is equal to sigma C M x की पावर एम प्लस के, अब यहाँ उठा के रख दो। तो putting this values in equation number one, तो जब इक्वेशन वन में रखोगे तो आपके Differential equation का सोल्यूशन क्या था, sigma m varying from zero to infinity C m x की पावर के प्लस एम था ना। और यहाँ के भाई साहब क्या निकले हैं, के भाई साहब निकले हैं जीरो, तो यानी ये आ जाएगा आपका sigma m varying from zero to infinity C zero, क्या लिख रहा हूँ, सी एम एक्स की पावर एम हो जाएगा ना, क्योंकि के गायब हो गया। और जब हम एम का मान रखेंगे तो सी जीरो एक्स की power zero plus C one x plus C two x square plus C three x cube plus one आएगा अप टू इन्फिनिटी। और आपने C zero C one C two C three की वैल्यू निकाल चुकी है, रख दो उठा करके। सी जीरो तो सी जीरो ही रहेगा, और सी वन आपने क्या निकाला है, आपने निकाला है alpha suffix one beta suffix one upon gamma suffix one, इनको फैक्टोरियल वन इंटू में ले सकते हो चाहो तो, एक सिमेट्री आने के लिए, इंटू एक्स यहाँ बचेगा ना। सी टू का मान आपने क्या निकाला है, alpha suffix two beta suffix two upon factorial two gamma suffix two into x square आएगा। एक स्टेप आप लिखना चाहो लिखो और ना लिखना चाहो ना लिखो। तो this is the solution of Hypergeometric Function, यही आपका Hypergeometric Function का सोल्यूशन है, ठीक है। This is the solution of hypergeometric Differential Equation लिख दीजिएगा। चूंकि ये सीरीज के फॉर्म में आया है इसीलिए इसको हम सीरीज सोल्यूशन कहते हैं। तो आप लिखेंगे this is series solution, series solution of Hypergeometric Function बोलिए या Differential equation करिए, ठीक है। हाइपरज्योमेट्रिक सीरीज कह दीजिए, कह दीजिएगा, and denoted by Hypergeometric Function कहिए या Differential equation कहिए या सीरीज कहिए, ठीक है। एंड डिनोटेड बाय, इसको डिनोट कैसे करेंगे, डिनोटेड बाय कैसे लिखा जाता है, आपको जब पोच हैमर सिंबल पढ़ाया गया था वहां पर हाइपरज्योमेट्रिक सीरीज पढ़ाई गई थी, तो था F F alpha beta gamma x ऐसे लिखा जाएगा, ठीक है। और इसको ध्यान से देखें, सो इसको अगर लिखेंगे F alpha beta gamma x is equal to क्या लिखा जाएगा, इसको सिग्मा के फॉर्म में लिख दो तो आएगा सिग्मा। अच्छा एक मिनट जरा, एक थोड़ी गलती हम कर गए, एक थोड़ी गलती कर गए, एक मिनट एक मिनट। आपके पास सब में सी जीरो आएगा ना, यहां भी सी जीरो आएगा, यहां भी सी जीरो आएगा, सब में सी जीरो आएगा ना, ठीक है। तो सब में से सी जीरो कॉमन हो जाएगा, सब में से सी जीरो कॉमन हो जाएगा। जब सी जीरो हम कॉमन ले लेंगे सब में से, जब सी जीरो कॉमन ले लेंगे तो क्या आप कहेंगे सी जीरो यहां से हट जाएगा, ठीक है। तो जब सी जीरो वन हो जाता है, when C zero is one, तब इसको कहा जाता है Hypergeometric Function. गलत कर गए, सी जीरो का मान बेसल्स में भी माना गया था, लेजेंडरी में भी माना गया था, सी जीरो यहाँ वन माना जाता है। तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, अगर सिग्मा के फॉर्म में लिखें, अच्छा यहाँ वन से स्टार्ट होगा, सिग्मा के फॉर्म में लिखें तो सिग्मा के फॉर्म में कैसे लिखा जाएगा, Alpha suffix n beta suffix n upon gamma suffix n into x की power n upon factorial n, ऐसे लिखा जाएगा। और sigma n varying from, sigma n varying from zero to infinite, ये आपका सोल्यूशन होगा। अगर एल एन को जीरो कर दोगे तो ये मिल जाएगा, वन करोगे तो ये बनेगा, टू करोगे तो ये मिलेगा, इस प्रकार से सोल्यूशन मिलेगा। तो ये क्या निकला, फर्स्ट सोल्यूशन, फर्स्ट कंडीशन, जब के की वैल्यू आपने क्या रखी थी, जीरो। अब के की दूसरी वैल्यू आपने क्या निकाली है, गाम वन माइनस गामा। तो सेकेंड केस लेके हम चलते हैं। देखो हमने इसको दोबारा नोट कर दिया, ये क्वेश्चन फाइव था, ये देख लेना क्वेश्चन कौन सा है। यहाँ के की वैल्यू क्या लिखनी है, one minus gamma. Here k is equal to आपने क्या किया था, सेकेंड केस क्या लिखा था, second case k is equal to one minus gamma. तो जब के को वन माइनस गामा लिखोगे तो यहाँ C M is equal to, इसको लिखा वन माइनस गामा, तो one minus gamma plus m minus one plus alpha, one minus gamma plus m minus one plus beta upon k को लिखा one minus gamma plus m, इसको लिखा आपने one minus gamma plus m minus one plus gamma और into C M minus one लिख सकते हैं। इसको थोड़ा कैलकुलेट कर लिया जाए, ठीक है। अब देखो एक लफड़ा यहाँ पर है, यहाँ पर थोड़ा सा सिमेट्री के फॉर्म में इसको ब्रेक करना पड़ेगा, ठीक है। देखो इसमें एक लफड़ा यह है कि हम m minus one को छेड़ेंगे नहीं, m minus one को लिखा रहेगा ऐसे ही, m minus one लिखा रहेगा। हम करेंगे क्या यहाँ पर, इसमें एक एजम्पशन माना जाएगा, let alpha plus one minus gamma, alpha plus one minus gamma को हम मान लेंगे अल्फा डैश, और beta plus one minus gamma, ये याद करना पड़ेगा, beta plus one minus gamma को मानेंगे बीटा डैश और टू माइनस गामा को मानेंगे gamma dash. Two minus gamma को मानेंगे, ये पैरामीटर्स हैं, किसी फॉर्म में हो सकते हैं, इसको हम गामा डैश मानेंगे, ठीक है। तो जब मानेंगे तो वैल्यू क्या होगी देखा जाए, ऊपर ही लिखे दे रहे हैं हम, क्योंकि हमको आ नीचे जगह चाहिए। एक मिनट, सॉरी, देखिए जब यहाँ रखेंगे आप तो C M is equal to, देखिए हमने कहा alpha plus one minus gamma, alpha plus one minus gamma को मानेंगे अल्फा डैश, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा alpha dash plus m minus one, ठीक है। आपने कहा कि beta plus one minus gamma को बीटा डैश, तो बन जाएगा बीटा डैश बनेगा beta dash plus m minus one upon, इसको हमने क्या माना, कहा कि टू माइनस गामा, सावधान, टू माइनस गामा को मानेंगे गामा डैश। यहाँ टू माइनस गामा तो है नहीं, जरा देखिए ध्यान से, अगर मैं इसको टू कर दूं और माइनस वन कर दूं चलेगा, अगर इसको टू कर दूं और माइनस वन कर दूं तो चलेगा, तो ये हो जाएगा gamma dash plus m minus one, और यहाँ क्या आएगा, माइनस वन से प्लस वन कट गया, माइनस गामा से प्लस गामा कट गया और बाहर एम आ गया, सी एम माइनस वन। ये इक्वेशन नंबर सिक्स आया। समझ में आई बात नहीं आई? ये याद करना पड़ेगा आपको कि हमने जो हमारे जो ये सिंबल्स थे, ठीक है, पैरामीटर्स जिनको कहा जाता है, इन पैरामीटर्स को हमने थोड़ा एज्यूम कर लिया। अब देखो m का मान रखना शुरू करो, फिर वैल्यू निकालो। तो m का मान वन रखते हैं, when m is equal to one, तो वन रखो, क्या यहाँ क्या आएगा, सी जीरो, यहाँ देखो क्या आएगा, वन रखा है, m को वन रखा है तो वन माइनस वन जीरो, यहाँ अल्फा डैश आएगा, वन माइनस वन जीरो, यहाँ बीटा डैश आएगा, अपान m को वन रखा है यहाँ वन आएगा, यहाँ गामा डैश आएगा, इंटू सी जीरो आएगा, यानी कि सी, यहाँ सी वन आएगा। सी वन का मान क्या आएगा, alpha dash beta dash one gamma dash, बिल्कुल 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 सेम पहले वाला सिमेट्री जो बनी थी ना सोल्यूशन वही बनेगा। वो अल्फा बीटा में था, ये अल्फा डैश बीटा डैश में बनेगा, ठीक है। अब आपने m को टू रखा, जब टू रखा आपने m को, तो देखिए क्या आएगा, alpha dash two minus one यानी plus one, alpha dash plus one, beta dash, यहाँ क्या आएगा, क्या कर रहे हो वाजपेयी जी, m को टू रखोगे तो लेफ्ट हैंड साइड भी तो लिखो, यहाँ सी टू हो जाएगा ना, अल्फा डैश प्लस वन आएगा, बीटा डैश प्लस वन आएगा, अपान एम जी के टू हो गया, ये गामा डैश प्लस वन आएगा और बाहर बचेगा सी वन, और सी वन का मान क्या है, सी वन का मान है alpha dash beta dash one gamma dash, तो सी वन की जगह अगले स्टेप में क्या करोगे, alpha dash beta dash upon gamma dash C zero, ठीक। अब देखो ध्यान से, थोड़ा सा इसको सिमेट्री करते हैं। जब इसको साथ लिखोगे तो आएगा alpha dash into alpha dash plus one, beta dash into beta dash plus one, upon ये जो टू अकेला है इसको फैक्टोरियल टू कर दोगे, आएगा gamma dash into gamma dash plus one into C zero. अभी हम बता चुके हैं ये अल्फा डैश सफिक्स टू हो जाएगा, बीटा डैश सफिक्स टू हो जाएगा, factorial two gamma dash suffix two हो जाएगा इंटू सी जीरो, ठीक। इसी प्रकार से जब m को थ्री करोगे ना, सिमिलरली कर दोगे, तो सी थ्री का मान क्या आ जाएगा, alpha dash suffix three, beta dash suffix three, gamma dash suffix three into factorial three into C zero and so on. इस प्रकार से सब वैल्यू निकलती जाए चली जाएगी, ठीक है। इसको चाहो तो लिख सकते हो alpha dash suffix one, beta dash suffix one, gamma dash suffix one C zero, ठीक है। अब आपको सोल्यूशन क्या निकालना है, सोल्यूशन अभी आप बता चुके हैं, आपने सोल्यूशन माना था, उस सोल्यूशन में उठा के इसको रख दो C one C two C three मान, आपका आंसर आ जाएगा। अब कहते हैं भाई ये वैल्यू उठाइए और इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दीजिए। वन क्या था, टू में पुट कर दीजिए, टू था ना, वन तो Differential equation थी, टू में आपने y बराबर क्या माना था, सिग्मा m varying from zero to infinity C m x की पावर के प्लस एम, यही माना था ना। और यहाँ पर एम की वैल्यू क्या है, के की वैल्यू है वन माइनस गामा, यानी ये हो जाएगा आपका sigma m varying from zero to infinity C m x की power one minus gamma plus m, ये एक्स की पावर आएगी। ठीक है, अब आप एम का मान रखना शुरू करो, शुरू करिए, देखो ध्यान से। अच्छा, इसको एक चीज जरा देखिए ध्यान से, इस, इस वन माइनस गामा को इससे कोई मतलब तो है नहीं एम से, तो मैं अगर इसमें x की पावर वन माइनस गामा अलग कर दूं और सिग्मा केवल m varying from zero to infinity C m x की पावर m रख दें, कोई दिक्कत भाई, ये तो डिस्टर्ब नहीं करना ना आपको। तो ये क्या आएगा, ये आएगा x की पावर लिखा रहने दो, ये क्या आएगा C zero plus C one x plus C two x square plus C three x cube up to so on. आप C zero C one C two का मान रखिए तो x की power one minus gamma C zero, C one का मान क्या निकला है, सी वन का मान निकला है alpha dash suffix one upon beta dash into beta dash suffix one upon gamma dash suffix one into x upon factorial one, कोई मतलब नहीं लिखने का, into C zero plus C two का मान क्या निकला है, alpha dash suffix two into beta dash suffix two upon gamma dash suffix two into x square upon factorial two into C zero plus one. ठीक, आपको साफ साफ दिख रहा होगा कि सब में से सी जीरो कॉमन ले लिया तो यहाँ पर वन आ जाएगा, यहाँ से जीरो गायब हो जाएगा, यहाँ से भी गायब हो जाएगा। अब जैसा कि हर Differential equation में एक कांस्टेंट की वैल्यू लिखी जाती है, तो सी जीरो को वन रख, रख दिया वन, या C zero is equal to one, तो वाई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, यही आपका। So the series solution, series solution of hypergeometric differential equation चलेगा, एच जी डी ई। ये कोई फुल फॉर्म स्टैंडर्ड नहीं है कि आप यही लिख दोगे हर जगह लोग समझ जाएंगे। ठीक है, तो जब इसको लिखेंगे तो क्या आएगा, इसको ऐसे लिखा जाएगा F alpha dash beta dash gamma dash slash x is equal to C zero one माना है, एक्स की पावर वन माइनस गामा आएगा वन प्लस, अच्छा सिग्मा भी लिख दो उठा करके, इसको सिग्मा में रख दो यार, लिखो कोई दिक्कत नहीं, alpha dash suffix one beta dash suffix one gamma dash suffix one x plus alpha dash suffix two beta dash suffix two gamma dash suffix two x square upon factorial two plus one. अब जैसा कि पहले में सिग्मा लिखा था वैसे सिग्मा लिख दो, आंसर आ गया। ठीक, तो कैसी कही, ठीक ही कही होगी ना। नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो, नमस्कार।